Hello and welcome back to channel one sign guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी इंफॉर्मेटिव है, बिकॉज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट करियर्स इन 2020। तो इस वीडियो में बने रहिए बिकॉज इस वीडियो में मैं कुछ काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखते रहिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। वेलकम बैक टू चैनल दोस्तों। तो दोस्तों, कुछ दिनों से जिस तरह से हमारे देश के हालात है, अगर उन्हें देखा जाए तो इंडिया में Best Career Options कौन से फील्ड में हो गए या फिर कौन से कोर्स में हो गए, ये सबसे बड़ा question आता है। तो इस वीडियो में मैं उसी बारे में आपसे बात करने वाला हूँ। देखिए, दुनिया भर में दिसंबर 2019 से ही एक बड़ा क्राइसिस आया है और जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल में आते तक ये एक पैंडेमिक बन चुका है। तो ऐसे में अगर हम देखें तो पूरा जहां, पूरा इंडिया लॉकडाउन में है। इस लॉकडाउन में भी बस 3 या 4 फील्ड है जो काम कर रहे हैं और उसमें से एक है Medical फील्ड, पैरामेडिकल फील्ड। और दोस्तों, ये बस काम ही नहीं कर रहे हैं, they are at their best level, best position और उन्हें जो स्टेटस, उन्हें जो रिस्पेक्ट मिल रहा है आज से लेकर पहले कभी मिला नहीं, किसी को मिला नहीं और आज के बाद किसी को मिलेगा भी नहीं। तो Best Career Options in 2020 एंड 2020 के बाद भी अगर मैं बात करूं 10 साल की, बस 10 साल की ही मैं बात करूंगा, तो 10 साल के लिए बेस्ट करियर्स आपको हो गए MBBS, BDS, BAMS, BHMS, BscNursing, GNM, ANM, pharmacy, ये सभी जो Medical फील्ड के रिलेटेड कोर्सेस है, पैरामेडिकल फील्ड के रिलेटेड कोर्सेस है, तो इन कोर्सेस में आपका फ्यूचर ब्राइट है। दोस्तों, अगर हम देखा जाए प्रैक्टिकली अगर बात करें तो इस लॉकडाउन में सभी काम, सभी बिजनेसेस बंद है, बड़े-बड़े बिजनेसेस कोलैप्स हो चुके हैं, स्टॉक मार्केट बिल्कुल भी कोलैप्स हो चुका है। लेकिन अगर हम बात करें हेल्थ डिपार्टमेंट की, तो हेल्थ डिपार्टमेंट पूरी तरीके से एक्टिव है और जो प्रोडक्शन है हेल्थ डिपार्टमेंट का, अगर आप देखो सिप्ला जैसे कंपनी, अगर उनका स्टॉक देखें तो वो बढ़ रहा है, इंप्रूव हो रहा है। तो इसलिए दोस्तों, अगर आपको करियर करने की आप सोच रहे हो तो Medical फील्ड, हेल्थ के रिलेटेड जो भी ऑप्शन है, जो भी स्ट्रीम्स है, जो भी कोर्सेस है, उन्हें आप ज्वाइन करें। अगर आप इस साल टेंथ स्टैंडर्ड में, टेंथ क्लास में पढ़ रहे हो तो इलेवेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में कौन से स्ट्रीम को चुने, ये आपके सामने question होगा। तो आज से ही डिसाइड कर लीजिए आपको क्या करना है। You have to go for an MBBS, BAMS, BHMS, BscNursing या फिर आपको जो भी करना है वो आज ही तय करिए। उसके बाद इलेवेंथ और ट्वेल्थ में अच्छा पढ़ाई करिए, बायोलॉजी का अच्छा पढ़ाई करिए, फिजिक्स का और भी अच्छी तरीके से पढ़ाई करो, केमिस्ट्री का भी अच्छा पढ़ाई करो।
और उसके बाद जो Entrance Exams होते हैं, अगर मैं बात करूँ महाराष्ट्र की तो M B B S, B M S, B H M S, B D S, सभी जो Medical फील्ड और पैरामेडिकल फील्ड के रिलेटेड जो भी कॉमन exam है वो है नीट और सी ई टी। तो सी ई टी भी होती है और नीट भी होती है और उनके अनुसार एडमिशन्स किए जाते हैं। इंडिया के कुछ और स्टेट्स में अलग-अलग क्राइटेरिया है, अलग-अलग इंडिविजुअल यूनिवर्सिटीज, डीम्ड यूनिवर्सिटीज जो होते हैं, इंडिविजुअल कॉलेजेस जो होते हैं, वो खुद के अपने Entrance Exams लेते हैं और उसके अकॉर्डिंग एडमिशन्स होते हैं। तो एम बी बी एस को अगर आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए क्या करें, उसका वीडियो हमारे चैनल पे है। बी एच एम एस के लिए, अ, क्या करें, उसका वीडियो हमारे चैनल पे है। बी ए एम एस के लिए हमारे चैनल पे वीडियो है। BSc Nursing के बारे में तो क्या कहे, हमारा पूरा चैनल BscNursing पर ही है। ज़्यादातर जो भी Videos हमने बनाए हमारे चैनल पे वो सभी BscNursing के रिलेटेड ही है। तो दोस्तों अगर आपको करियर ऑप्शन चूज करना है तो मेरा ओपिनियन रहेगा choose health department. Health department में चाहे Medical हो या फिर पैरामेडिकल हो। अगर बात करें पैरामेडिकल की तो पैरामेडिकल में ये जो फील्ड है ना, और जो डिप्लोमा कोर्सेस है पैरामेडिकल के, चाहे फिर वो एक्सरे टेक्नीशियन हो, लैब टेक्नीशियन होते हैं वो हो, उसके अलावा अगर बात करूँ M R I, C T scan, ये जो टेक्नीशियन है वो भी आज के डेट में हॉस्पिटल्स में अच्छा कमा सकते हैं। और अगर आपको अच्छा कमाना है, तुरंत कमाना है, then paramedical is the best option. Around one to one and half years में आपका ये जो पैरामेडिकल कोर्स होता है वो पैरामेडिकल कोर्स आप पास करते हो और कोर्स को पास करने के बाद आप जो सैलरी लेते हो, अगर हम बात करें डायलिसिस टेक्नीशियन, एक्सरे टेक्नीशियन, तो उनको स्टार्टिंग सैलरी अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स में सिक्सटीन थाउजेंड, सेवनटीन थाउजेंड मिलते हैं और वो सैलरी अगर हम देखें तो विथ एक्सपीरियंस वो इंक्रीज हो सकती है। विथ डूइंग जॉब, पैरामेडिकल करने के बाद जॉब करते time the same time job भी करो और आप डिग्री ले सकते हो, जिसके कारण वो आपके जॉब के लिए और भी, और आपका जो पोस्ट होगा उसके लिए और भी अच्छा होगा, तो ये आप कर सकते हो। तो पैरामेडिकल कोर्स भी अच्छे हैं। बस मैंने भी पैरामेडिकल स्टूडेंट्स को सिखाया है, पैरामेडिकल कॉलेज को मैं भी लेक्चरर था, तो I know about paramedical courses very well. तो उसके अलावा दोस्तों BscNursing is the best option. आपका BscNursing कंप्लीट होते ही नेक्स्ट मोमेंट में आपको जॉब है, और बस ऐसा वैसा एरा गैरा जॉब नहीं, अच्छा जॉब आपको मिलने के चांसेस है। Secondly G N M, A N M आप भी अच्छा कर सकते हैं। अब जी एन एम और ए एन एम जो है वो फेज आउट होने वाला है, अ, तो जी एन एम अगर आपने किया है तो आप B B S C nursing करिए, B B S C nursing काफ़ी अच्छा है। और BscNursing के बाद आप एम एस सी करो, पी एच डी करो, जितना हो सके उतना ज़्यादा पढ़ाई करो, अपना जॉब सिक्योर कर लो। दोस्तों अगर हम बात करें, अ, बेस्ट जॉब की, बेस्ट करियर की, तो बेस्ट करियर वो है Government जॉब में। अगर आपको करियर बेस्ट करना है तो जब तक आप Government जॉब नहीं लेते तब तक आपका करियर बेस्ट हुआ है या फिर करियर आपका सेटल हुआ है ये हम बिल्कुल नहीं कह सकते। और बेस्ट जॉब या फिर Government जॉब अगर आपको पाना है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस आपको है BscNursing के बाद या फिर जी एन एम के बाद। तो Government जॉब अगर आपको लेना है तो BscNursing आपके लिए काफ़ी अच्छा है। एम बी बी एस के बाद एम डी, एम एस करने के बाद आपको प्राइवेट में ही ज़्यादा अच्छे Scopes है, इवन Government में भी आपको चांसेस है। बी डी एस के बाद Government में चांसेस के लिए बड़ा question मार्क है। उसके अलावा बी एच एम एस में Government के लिए जॉब ट्राई नहीं कर सकते हैं। बीएमएस के बाद Government चांसेस है, लेकिन Medical फील्ड की अगर बात करूँ आज के डेट में पूरा लॉकडाउन है इंडिया में और पूरे वर्ल्ड में, फिर भी वैकेंसीज आ रही है और वो भी सिर्फ हेल्थ डिपार्टमेंट के लोगों के लिए, हेल्थ डिपार्टमेंट के कैंडिडेट्स के लिए। तो इसके ऊपर ही आप कंक्लूड कर सकते हैं कि किस तरीके से हेल्थ डिपार्टमेंट में आपका Scope ज़्यादा है, आपका करियर ऑप्शन बेटर होने के चांसेस है। तो दोस्तों आज से लेकर अगले 10 साल तक, 2020 से लेकर 2030 तक अगर आपको वेल सेटल होना है तो choose medical career. Medical career आप करोगे तो you have best chances, best option to be well settle in this decade. तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, बस यही बात आपसे शेयर करनी है। अगर आपको करियर चूज़ करना है तो Medical करियर आप चूज़ कर सकते हो या फिर पैरामेडिकल करियर चूज़ कर सकते हो। तो एमबीबीएस के लिए क्या करना है, बीएचएमएस के लिए क्या करना है, बीएएमएस के लिए क्या करना है, BscNursing के लिए क्या करना है, बी फार्म के लिए क्या करना है, डी फार्म के लिए क्या करना है, तो इन सभी बातों के लिए हमारे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है, Medical Career Guidance, ये प्लेलिस्ट है, वो प्लेलिस्ट आप एक बार देख लीजिए। प्लेलिस्ट में जो भी Videos है आप एक बार देख लीजिए, आपको हेल्प होगा किस तरह से Study करें, Entrance exam किस तरह से फेस करें, Study के लिए कौन से बुक्स रेफर करें, वो सभी बातें हमने Videos में कवर की है। तो दोस्तों वो सभी Videos आप देख लीजिए और आपका करियर बेस्ट चूज करें, बिकॉज अगर आप अच्छा चॉइस करोगे तभी आपको बेस्ट मिल सकता है। अगर आपके कुछ डाउट्स या फिर कुछ सजेशन है तो आप मुझे मेरे Instagram आईडी Ashish Gaikwad यूट्यूब यहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और आपके डाउट्स मुझे पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.